हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कमीज़ की बैक में प्लेट कैसे डालते हैं और प्लेट डालने के बाद हमें किस तरीके से मेज़रमेंट लेना होता है, क्योंकि जब हम बैक में प्लेट डालते हैं तो बैक का पल्ला छोटा हो जाता है, फ्रंट का पल्ला बढ़ जाता है। तो ये जब हमारा पल्ला बढ़ता है तो इसको किस तरीके से मेज़रमेंट लेंगे, ये सारी चीज़ आपको इसमें सिखाने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों बैक में प्लेट डालने के बाद अगर आप कमर का नाप बिल्कुल अच्छी तरीके से रखते हो तो इससे फिटिंग आपकी बहुत बढ़िया आती है। तो ये पूरी की पूरी सिर्फ होने वाली है बैक में प्लेट को कैसे डालें। तो देखिए सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे कमीज़ की लेंथ नहीं ली पूरी, क्योंकि मुझे सिर्फ आपको प्लेट का सिखाना है। तो कमीज़ हमारी मान लीजिए कटी हुई है और यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है सोलह इंच, यानी कि सोलह इंच की हमारी कमर है। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, इसकी जो टोटल कमर है बत्तीस इंच की तैयार है। तो हमारे यहाँ पे ये चार पल्ले हैं, आप देखेंगे तो एक, दो, ये आपका तीन और ये चार, चार पल्ले अगर आप बत्तीस को करेंगे तो हो जाएगा आठ इंच, ठीक है। तो हम हमेशा एक पल्ले को हाफ में करके नापते हैं, तो एक पल्ले को नापेंगे तो सोलह इंच होगा, बैक वाला पल्ला मिलाएंगे सोलह इंच का तो हो जाएगा बत्तीस इंच। तो अब यहाँ पे आप देखें कटिंग करते वक्त हम ऐसे कटिंग करते हैं तो यहाँ पे हम नापते हैं। देखिए इंची टेप को मैंने ऐसे रखा दोस्तों, यहाँ पे कितना आ रहा है आठ इंच। यहाँ पे पहले मैंने आठ इंच का निशान लगा दिया। अब मुझे बैक में प्लेट डालनी है तो मेरे को क्या करना है, मैंने इंची टेप से आधा इंच करके एक निशान यहाँ पे लगा दिया। टोटल में यहाँ पे हमारा कितना हो गया दोस्तों, साढ़े आठ। अब साढ़े आठ को अगर मैं ऐसे सिलाई लगा के जोड़ दूंगा तो ये नाप हो जाएगा आपका चौंतीस इंच, बत्तीस की जगह चौंतीस इंच हो जाएगा। तो ये आपका दो इंच बढ़ जाएगा। हमारी कमर है बत्तीस, नाप हो जाएगा चौंतीस। तो ये जो दो इंच बढ़ रहा है तो हम यहाँ पे बैक में जो प्लेट डालेंगे दो, इसमें कवर हो जाएगा ये दो इंच और आपकी जो कमर है वो वहीं के ही वहीं बत्तीस इंच आ जाएगी। अब मेन है कि इसको डालना कैसे है, इसका मेजरमेंट कैसे लेना है। तो देखिए जब भी आपको ऐसे रखना है, बहुत ही सिंपल तरीका बताने वाला हूँ। इसका निशान आपको देखना है कमर का, कमर वाले निशान को ऐसे उठा लेना है और इसको हम आगे कर लेते हैं। ध्यान से देखना है, ये मैंने उठा दिया, इसको हम इसको सेंटर ले लेते हैं ऐसे करके। अब आपको इंची टेप से चार इंच ऊपर और चार इंच नीचे, टोटल में आठ इंच हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप यहाँ पे नीचे से पाँच भी ले सकते हो, लेकिन ऊपर आपको चार इंच ही लेना है। इसकी दूरी हल्का साइज है साढ़े तीन, थोड़ा हैवी है पौने चार, ज़्यादा हैवी है चार इंच, इस तरीके से आप रख सकते हो। मैं इसमें रख रहा हूँ मीडियम है तो इसमें मैं पौने चार रख रहा हूँ, ठीक है। एक पौने चार आपको यहाँ पे लेना है। ये निशान हो गया। इस निशान को दोस्तों हम ऐसे सीधा निशान उठा लेंगे और ये बैक में प्लेट डाली जाती है, ये याद रखना। ये डाल दिया हमने। अब दोस्तों ध्यान से देखना, इसमें दो प्लेट आएगी आपकी, एक इधर दूसरी आपकी दूसरी साइड में। तो मैं पहले इसको उठाने के लिए कैसे निशान लगाना है, हमें कैंची की मदद से ऐसे निशान हम लगा देंगे, ठीक है। इसको ऐसे करेंगे, देखिए निशान यहाँ उठ चुका है, आपको नज़र नहीं आएगा, मैं निशान लगा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसको इस तरीके से सीधा कर लेते हैं।
इसका जो हाफ है चार इंच होगा, ठीक है। ये निशान हो गया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों किस तरीके से आपको ये निशान उठाने होंगे। तो ये देखिए बैक साइड में आपकी दो प्लेटें यहाँ पर आएगी, तो अच्छी तरह इसको समझ लेना कि यहाँ पे कितना मार्जिन जाएगा। तो यहाँ पर हमारा टोटल आधा इंच का इस तरीके से लेना है, एक निशान ये, आधा इंच का ऐसे लेना है, एक निशान ये। टोटल में ये एक इंच हमारा यहाँ पे कम हो गया, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे निशान लेना है, एक इंच आपका यहाँ पे कम हो गया। टोटल में आप देखेंगे एक इंच यहाँ पे, एक इंच यहाँ पे, दो इंच यहाँ पे हमारा कम हो जाएगा और दो इंच हमारा जो है इस निशान से बढ़ जाएगा। टोटल में हमारी जो है कमर उतना ही आएगा जितनी कमर थी, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, इसको हम इस तरीके से निशान लगाएंगे दोस्तों। प्लेट हमारी इस तरीके से डाली जाती है। मेन है कि प्लेट डालने के बाद आपको मेजरमेंट कैसे लेना है, वो चीज़ मैं आपको इसमें सिखाने वाला हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से हमारे यहाँ पे प्लेट डलेगी। निशान ऐसा हो सकता है, लेकिन प्लेट डालते वक्त आपको यहाँ पे हल्की गोलाई देनी होगी ये वाली जगह पर। मैं आपको ये डाल के दिखाने वाला हूँ। ये तो होगी प्लेट। यहाँ पे अभी मैं आपको प्लेट डाल के दिखाऊंगा अलग कलर के धागे से। और सबसे पहले दोस्तों ये निशान है, इस निशान को हम उठा लेते हैं इस तरीके से दोस्तों। ऐसे निशान उठाना है, ठीक है। निशान पे उंगली रख के ऐसे निशान उठाना है जिससे कि इक्वल निशान आपके लगे फिटिंग के। ये देखिए ऐसे निशान आपको उठाना है। अब मैं इसको इस तरीके से कर लेता हूँ, ध्यान से देखें। कमर का निशान हमारा ये है, कट लगा हुआ है, ये निशान हमारा आ गया, ठीक है। ये निशान पे हमें नापना होगा, ये निशान ऐसे ज़रूर लगा लें। और ये हो गया आपका फिटिंग का निशान, ये देखिए। और अब मैं क्या करूँगा, ध्यान से देखें, ये हमारा जो है बैक का निशान है, इसको हम ऐसे रखेंगे, ठीक है। इस वाले निशान को हम ऐसे रखेंगे, दोनों को मिला के रखना है, ठीक है। दोनों को मिला के रखने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर एक सिलाई, इधर पे आपको ऐसे सिलाई लगा देनी है। तो ये दो सिलाई आपको पहले लगानी है, फिर उसके बाद मैं बैक में प्लेट डाल के दिखाऊंगा। ये देखिए, ये दो सिलाई लगाने के बाद यहाँ पे हम बैक में प्लेट डालेंगे। और ये चीज़ आप पहले भी प्लेट डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले आप ना डाल के बाद में डालें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अस्तर वाली कमीज़ बना रहे हो तो यहाँ पे आपको एक सेंटर सिलाई लगानी होगी जिससे दोनों कपड़े मिल जाएं आपस में, फिर जब प्लेट डालो तो दोनों कपड़ों में इक्वल दबे और कोई झोल नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं ये सिलाई लगा के आपको बैक प्लेट डालने का तरीका सिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने ये सिलाई लगा दी, इधर भी मैंने सिलाई लगा दी और मैंने एक तरफ प्लेट डाल दी है। तो एक प्लेट डालने से आप देखेंगे ये हिस्सा थोड़ा सा बड़ा हो गया फ्रंट का। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक प्लेट डाल दी है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि प्लेट को डालना कैसे है। तो यहाँ पे देखिए इसको ऐसे पकड़ना है, इसको ऐसे पकड़ना है। और काफ़ी लोग यहाँ पक्का करते हैं, मैं कहूँगा पक्का नहीं करना, बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा इस तरीके से बट आ जानी चाहिए आपके धागे में जो होते हैं। इसको बस ऐसे हल्की सी सिलाई लगाएँ और ये देखिए इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे आराम आराम से। और जो ये निशान है ना, यहाँ पे गोलाई दे देनी है। देखिए ऐसे लगाते हुए आना है आराम से, और यहाँ पे ऐसे गोलाई देनी है और इसको आराम से नीचे तक लेके आते हुए नोक सी आए बिल्कुल, और इस तरीके से उतार दें। थोड़ी आगे तक जाके ऐसे कट कर दें, पक्का मत करना, पक्का करते तो यहाँ एक गांठी आ जाती है जो प्रेस से भी साफ़ नहीं होती। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं ये प्लेट हमारी यहाँ पे डल चुकी है। आप देखें कितनी बढ़िया तरीके से। अब दोस्तों मैं इसको ऐसे करके आपको दिखाता हूँ, तो ध्यान से देखना है एक चीज़ को। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ तो हमारी प्लेट डल चुकी है। अब मैं आपको, हमारे को कमर लेनी थी सोलह इंच, तो मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ। दोस्तों जब आप इसको इस सिलाई से ऐसे नापोगे तो हमारे यहाँ पे कमर देखिए अभी आ रही है सवा पंद्रह, हल्का सा कपड़ा बढ़ भी जाता है, इसलिए मेजरमेंट करना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे देखिए सवा पंद्रह आ रही है, लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे तो हमारा बैक पल्ला जो है वो फ्रंट पल्ला बड़ा हो जाएगा। तो ये निशान को हम थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं। इसका मेजरमेंट कैसे लेना है, अब जो मैं नाप लूँगा ये पूरा तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो हमेशा हमें क्या करना है, जितना भी हमारी कमर होती है, जैसे मान लो सोलह इंच की कमर है तो फ्रंट पल्ला हमारा सत्रह होना चाहिए, और अगर जिस तरीके से मैं नाप ले रहा हूँ तो इस तरीके से सोलह भी होगा, चलेगा। तो देखिए इस तरफ से ऐसे पकड़ लें और ये कपड़े को ऐसे खींच लें। ये सब ऐसे खींचने के बाद तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इस तरीके से ऐसे बड़ा बड़ा हुआ नज़र आएगा आपको, ठीक है। इसको हम ऐसे पकड़ लेंगे। अब ये बिल्कुल एकदम फिक्स है, ठीक है। अब इंची टेप आपको ऐसे रखना है और यहाँ पे हम नापेंगे। हमारे यहाँ पे कमर है सोलह लेनी है, हमारे यहाँ पे कितनी आ रही है दोस्तों, अभी हमारे यहाँ कमर आ रही है साढ़े सोलह, यानी कि जो हमारी कमर है ना अभी हमारे को हल्का हल्का सा दबाना पड़ेगा। ये निशान जो हमने लगाया था इससे कपड़ा थोड़ा खुल गया। तो हम यहाँ पे किस तरीके से सिलाई लगाएंगे, ये सिलाई मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। इस या तो आप इसको यहाँ पे सिलाई लगा के दबा सकते हैं या प्लेट को आप थोड़ी और हल्की सी एक एक सूत गहरी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको राय नहीं दूंगा, आप इसको गहरी मत करना। अब आपको क्या करना है, टोटल में आधा इंच कम करना है, तो थोड़ी सी सिलाई लगाएं ऐसे और यहाँ पर आएँ, यहाँ पे आपको इस तरीके से देखिए साढ़े सोलह है तो एक पैर के आसपास आपको ऐसे दबाना है और यहाँ पे लाके दोस्तों मिला देना है, ठीक है। मैं इसको पूरा बंद कर देता हूँ। तो ये आपकी यहाँ पे सिलाई होगी। सेम दोस्तों आपको यहाँ पर भी सिलाई लगा देनी है, उतनी ही आपकी कमर जो है पूरी की पूरी सोलह इंच की तैयार आ जाएगी। ये देखिए, ये देखिए अब लगा दी मैंने। अब मैं दोबारा से इसे नापता हूँ दोस्तों। देखिए नापने का तरीका वही होगा, ठीक है। फ्रंट पल्ला हमारा बड़ा ही रहेगा, प्लेट डालेंगे कभी भी, याद रखना ये नहीं कि आपके दोनों पल्ले बराबर होंगे, फ्रंट बड़ा हो जाएगा। अब देखिए इस सिलाई से इंची टेप रख रहा हूँ मैं, और अब मैं दोस्तों नापता हूँ। देखिए हमारी कमर बिल्कुल फिक्स है, सोलह इंच की आएगी तैयार। अब ये बत्तीस हो गया, आप देख सकते हैं इस तरीके से कोई भी झोल नहीं है। तो ये तरीका होता है दोस्तों बैक में प्लेट डालने के बाद नापने का। अगर इस तरीके से नाप के आप प्लेट डालते हो तो आपकी जो कमर थोड़ी बढ़ जाती है या झोल आती है वो चीज़ नहीं आएगी, और बैक में भी आप प्लेट देखेंगे तो इस तरीके से डल जाएगी। अब देखिए दोस्तों जो यहाँ पे गांठी वाला हिसाब बता रहा था मैं, जब ये ऐसा ऐसे खींचेगा तो आप जब यहाँ पे प्रेस लगाएंगे ना या नाखून लगाएंगे तो यहाँ पे आपकी कोई भी जो है उठा उठा नहीं रहेगा, बहुत अच्छी तरह फिनिशिंग में ये प्लेट बैठ जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों हम डालते हैं बैक में प्लेट। I hope आपको सारी चीज़ क्लियरली समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thank you for watching.